तो सबसे पहला जो दोस्तों राज्य है वो है आंध्र प्रदेश। और आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? तो आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं चंद्रबाबू नायडू, ठीक है। कब से हैं? तो वर्ष 2014 से हैं। कौन से पार्टी से हैं? तो तेलुगु देशम पार्टी से हैं। उसके बाद दोस्तों दूसरे नंबर पर है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री का क्या नाम है? तो इनका नाम है पेमा खांडू। कब से हैं? तो 2016 से हैं। कौन से पार्टी के हैं? तो भारतीय जनता पार्टी के हैं। उसके बाद तीसरे नंबर पर है दोस्तों असम। असम के मुख्यमंत्री कौन है? तो असम के मुख्यमंत्री हैं सर्बानंद सोनोवाल। और ये कब से हैं? तो वर्ष 2016 से हैं। किस पार्टी के हैं? तो भारतीय जनता पार्टी के हैं। उसके बाद है दोस्तों बिहार। तो बिहार राज्य के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? तो ये हैं नीतीश कुमार। कब से हैं? तो 2015 से हैं। कौन से पार्टी से हैं? तो जनता दल पार्टी से हैं, जनता दल यूनाइटेड, ठीक है दोस्तों, जनता दल यूनाइटेड के हैं। उसके बाद है दोस्तों छत्तीसगढ़। तो छत्तीसगढ़ के वर्तमान मुख्यमंत्री का क्या नाम है? तो इनका नाम है रमन सिंह। ये कौन से पार्टी से हैं? तो ये भी भारतीय जनता पार्टी के हैं। कब से हैं? तो वर्ष 2003 से ही ये मुख्यमंत्री बने हुए हैं छत्तीसगढ़ के। उसके बाद दोस्तों जो भी चुनाव हुआ है वो वहाँ पे भारतीय जनता पार्टी जीती है और रमन सिंह ही मुख्यमंत्री बने हैं। उसके बाद आता है दोस्तों दिल्ली। तो दिल्ली के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? तो दिल्ली के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल। कब से हैं? तो वर्ष 2015 से हैं। पार्टी कौन सी है? तो आम आदमी पार्टी है। उसके बाद आता है दोस्तों गोवा। तो गोवा के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? तो ये है मनोहर पर्रिकर। कब से हैं? तो 2017 से हैं। कौन से पार्टी के हैं? भारतीय जनता पार्टी के हैं। उसके बाद आता है दोस्तों गुजरात। गुजरात के वर्तमान मुख्यमंत्री का क्या नाम है? तो इनका नाम है विजय रूपानी। कब से हैं? तो 2016 से हैं। कौन से पार्टी के हैं? तो भारतीय जनता पार्टी के हैं। उसके बाद आता है दोस्तों हरियाणा। हरियाणा के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? तो ये है मनोहर लाल खट्टर। कब से हैं? तो 2014 से हैं। कौन से पार्टी के हैं? तो भारतीय जनता पार्टी के हैं। उसके बाद आता है दोस्तों हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री का क्या नाम है? तो इनका नाम है जयराम ठाकुर। कब से हैं? तो 2017 से हैं। कौन से पार्टी के हैं? तो भारतीय जनता पार्टी के हैं। उसके बाद आता है दोस्तों जम्मू एंड कश्मीर। तो जम्मू एंड कश्मीर के जो है दोस्तों वर्तमान में अभी कोई मुख्यमंत्री नहीं है, यहाँ पे अभी गवर्नर रूल लगा हुआ है, ठीक है। और कब से लगा हुआ है? तो 20 जून 2018 से जो है वो लगा। उसके बाद आता है दोस्तों झारखंड। तो झारखंड के जो वर्तमान मुख्यमंत्री हैं उनका नाम है रघुबर दास। कब से हैं? तो वर्ष 2014 से हैं। किस पार्टी के हैं? तो भारतीय जनता पार्टी के हैं। उसके बाद दोस्तों आता है कर्नाटका। तो कर्नाटका के जो वर्तमान मुख्यमंत्री हैं उनका नाम है एच डी कुमार स्वामी, ठीक है। और ये कब से हैं? तो वर्ष 2018 से हैं। कौन से पार्टी के हैं? तो इनके पार्टी का नाम है जनता दल सेकुलर।
उसके बाद आता है दोस्तों केरला। तो जो केरल है, केरल के वर्तमान मुख्यमंत्री का क्या नाम है? तो केरल के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं पिनाराई विजयन, ठीक है। और कब से हैं? तो वर्ष 2016 से हैं। कौन सी पार्टी है? तो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ India है, ठीक है। उसके बाद है दोस्तों मध्य प्रदेश। तो मध्य प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री का क्या नाम है? तो इनका नाम है शिवराज सिंह चौहान। कब से हैं? तो वर्ष 2005 से ही ये मुख्यमंत्री बने हुए हैं मध्य प्रदेश के। कौन से पार्टी के हैं? तो भारतीय जनता पार्टी के हैं। उसके बाद आता है दोस्तों महाराष्ट्र। महाराष्ट्र के वर्तमान मुख्यमंत्री का क्या नाम है? तो इनका नाम है देवेंद्र फडणवीस। कौन से पार्टी से हैं? तो भारतीय जनता पार्टी से हैं। कब से मुख्यमंत्री हैं? तो वर्ष 2014 से मुख्यमंत्री हैं। उसके बाद आता है दोस्तों मणिपुर। मणिपुर के वर्तमान मुख्यमंत्री का क्या नाम है? तो इनका नाम है एन बीरेन सिंह। कब से हैं? तो 2017 से हैं। कौन से पार्टी के हैं? तो भारतीय जनता पार्टी के हैं। उसके बाद आता है दोस्तों मेघालय। मेघालय के वर्तमान मुख्यमंत्री का क्या नाम है? तो इनका नाम है कॉनराड संगमा, ठीक है। कब से हैं? तो 2018 से हैं। कौन से पार्टी के हैं? तो नेशनल पीपुल्स पार्टी के हैं। है दोस्तों मिजोरम। तो मिजोरम के जो वर्तमान मुख्यमंत्री हैं इनका नाम है ललथन हवला, ठीक है। कब से हैं? तो वर्ष 2008 से हैं। कौन से पार्टी के हैं? तो इंडियन नेशनल कांग्रेस यानी कि कांग्रेस पार्टी के हैं। उसके बाद आता है दोस्तों नागालैंड। नागालैंड के वर्तमान मुख्यमंत्री का क्या नाम है? तो इनका नाम है नेफी नेफियू रियो। और ये कब से हैं? तो वर्ष 2018 से हैं। कौन से पार्टी के हैं? तो नेशनलिस्ट डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी के हैं। उसके बाद आता है दोस्तों ओडिशा। ओडिशा के वर्तमान मुख्यमंत्री का क्या नाम है? तो इनका नाम है नवीन पटनायक हैं। ये कब से हैं? तो वर्ष 2000 से हैं ये ओडिशा के मुख्यमंत्री हैं। पार्टी का क्या नाम है? तो पार्टी का नाम है बीजू जनता दल। उसके बाद आता है दोस्तों पुडुचेरी। पुडुचेरी के वर्तमान मुख्यमंत्री का क्या नाम है? तो ये है नारायण स्वामी, भी नारायण स्वामी। कब से हैं? तो वर्ष 2016 से हैं। पार्टी का नाम क्या है? तो पार्टी का नाम है इंडियन नेशनल कांग्रेस। उसके बाद दोस्तों आ रहा है पंजाब। पंजाब के वर्तमान मुख्यमंत्री का क्या नाम है? तो इनका नाम है अमरिंदर सिंह, ठीक है। कब से हैं? तो वर्ष 2017 से हैं। कौन से पार्टी के हैं? तो ये कांग्रेस पार्टी के हैं। उसके बाद है दोस्तों राजस्थान। राजस्थान के वर्तमान मुख्यमंत्री का क्या नाम है? तो इनका नाम है वसुंधरा राजे। कब से हैं? तो वर्ष 2013 से हैं। पार्टी का नाम क्या है? तो पार्टी का नाम है भारतीय जनता पार्टी। उसके बाद है दोस्तों सिक्किम। सिक्किम के जो वर्तमान मुख्यमंत्री हैं इनका नाम है पवन कुमार। कब से हैं? तो वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे से ही ये सिक्किम के मुख्यमंत्री हैं। पार्टी का नाम क्या है? तो पार्टी का नाम है सिक्किम डेमोक्रेट। उसके बाद दोस्तों अगला है तमिलनाडु। तो तमिलनाडु के जो वर्तमान मुख्य मंत्री हैं, इनका नाम है के पलानीस्वामी। और कब से हैं? तो वर्ष 2017 से हैं। पार्टी का नाम क्या है? तो इनके पार्टी का नाम है ऑल इंडिया अन्ना द्रविड़ मुन्नेट्रा खजागम, ठीक है। उसके बाद है तेलंगाना। तो तेलंगाना के जो वर्तमान मुख्यमंत्री हैं उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है के चंद्रशेखर राव। कब से हैं? तो वर्ष 2014 से हैं। पार्टी का नाम क्या है? तो पार्टी का नाम है तेलंगाना राष्ट्र समिति, ठीक है। उसके बाद है त्रिपुरा। त्रिपुरा के जो दोस्तों वर्तमान मुख्यमंत्री हैं इनका नाम है विप्लव कुमार देव। और कब से हैं? तो वर्ष 2018 से हैं। कौन से पार्टी के हैं? तो ये भारतीय जनता पार्टी के हैं। उसके बाद आता है दोस्तों उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन हैं? तो ये हैं योगी आदित्यनाथ। कब से हैं? तो वर्ष 2017 से हैं। कौन से पार्टी के हैं? तो भारतीय जनता पार्टी के हैं। उसके बाद आता है दोस्तों उत्तराखंड। उत्तराखंड के जो वर्तमान मुख्यमंत्री हैं उनका नाम है त्रिवेंद्र सिंह रावत। कौन से पार्टी के हैं? तो भारतीय जनता पार्टी के हैं। कब से हैं? तो वर्ष 2017 से हैं। उसके बाद दोस्तों है वेस्ट बंगाल। तो वेस्ट बंगाल के जो मुख्यमंत्री हैं इनका नाम है ममता बनर्जी। कब से हैं? तो वर्ष 2011 से हैं। और इनके पार्टी का नाम क्या है? तो इनके पार्टी का नाम है ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस। और दोस्तों अभी हमने भारत के सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेश के मुख्यमंत्रियों का नाम जाना। अब दोस्तों अब हम जो राज्यपाल हैं राज्यपाल के बारे में जान लेते हैं, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले है आंध्र प्रदेश। तो आंध्र प्रदेश के वर्तमान राज्यपाल का क्या नाम है? तो दोस्तों इनका नाम है ई एस एल नरसिंहन, ठीक है। उसके बाद और ये कब से हैं? तो दोस्तों वर्ष 2009 से ही हैं। उसके बाद आता है दोस्तों अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश के जो वर्तमान राज्यपाल हैं इनका नाम क्या है? तो इनका नाम है बी डी मिश्रा। और ये कब से हैं? तो 3 अक्टूबर 2017 से हैं। उसके बाद आता है दोस्तों असम। असम के जो वर्तमान राज्यपाल हैं इनका नाम क्या है? तो इनका नाम है जगदीश मुखी। और ये कब से हैं? तो ये वर्ष 2017 से असम के राज्यपाल बने हुए हैं। उसके बाद आता है दोस्तों बिहार। बिहार के जो वर्तमान राज्यपाल हैं इनका नाम है सत्यपाल मलिक। और ये कब से हैं? तो ये 2017 से हैं। उसके बाद आता है दोस्तों छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ जो है इसके वर्तमान राज्यपाल कौन है? तो इसके वर्तमान राज्यपाल हैं बलराम दास टंडन। और ये कब से हैं? तो ये है वर्ष 2014 से छत्तीसगढ़ के राज्यपाल। उसके बाद आता है दोस्तों गोवा। गोवा के वर्तमान राज्यपाल का क्या नाम है? तो गोवा के वर्तमान राज्यपाल का नाम है मृदुला सिन्हा। और ये कब से हैं? तो ये वर्ष 2014 से हैं। उसके बाद आता है दोस्तों गुजरात। गुजरात के वर्तमान राज्यपाल का क्या नाम है? तो गुजरात के वर्तमान राज्यपाल का नाम है ओम प्रकाश कोहली। और ये कब से हैं? तो ये वर्ष 2000 और उसके बाद है दोस्तों हरियाणा। हरियाणा के वर्तमान राज्यपाल का क्या नाम है? तो इनका नाम है कप्तान सिंह सोलंकी। और ये कब से हैं? तो ये वर्ष 2014 से ही हरियाणा के राज्यपाल हैं।
उसके बाद आता है दोस्तों हिमाचल प्रदेश। तो हिमाचल प्रदेश के जो वर्तमान राज्यपाल हैं उनका नाम है आचार्य देवव्रत। और ये कब से हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल हैं? तो ये वर्ष 2015 से हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल हैं। उसके बाद आता है दोस्तों जम्मू एंड कश्मीर। तो जम्मू एंड कश्मीर के अभी वर्तमान राज्यपाल कौन है? तो इनका नाम है नरेंद्र नाथ वोहरा। और ये कब से राज्यपाल हैं? तो ये 25 जून 2008 से जो है वो जम्मू कश्मीर के राज्यपाल हैं। उसके बाद आता है दोस्तों झारखंड। तो झारखंड के जो वर्तमान राज्यपाल हैं उनका नाम है द्रौपदी मुर्मू। और ये कब से झारखंड के राज्यपाल हैं? तो ये 18 मई 2015 से जो है वो झारखंड के राज्यपाल हैं। उसके बाद आता है दोस्तों कर्नाटका। कर्नाटका के वर्तमान राज्यपाल का क्या नाम है? तो इनका नाम है वजुभाई वाला। और ये कब से कर्नाटका के राज्यपाल हैं? तो ये वर्ष 2014 से कर्नाटका के राज्यपाल हैं। उसके बाद आता है दोस्तों केरला। तो केरला के वर्तमान राज्यपाल का क्या नाम है? तो इनका नाम है पी सतशिवम। और ये कब से केरला के राज्यपाल हैं? तो ये वर्ष 2014 से केरला के राज्यपाल हैं। उसके बाद आता है दोस्तों मध्य प्रदेश। तो मध्य प्रदेश के जो वर्तमान राज्यपाल हैं इनका नाम क्या है? तो इनका नाम है आनंदीबेन पटेल। और ये कब से मध्य प्रदेश की राज्यपाल हैं? तो ये 2018 से जो है वो मध्य प्रदेश की राज्यपाल हैं। उसके बाद आता है दोस्तों महाराष्ट्र। तो महाराष्ट्र के वर्तमान राज्यपाल का क्या नाम है? तो इनका नाम है विद्यासागर राव, सी विद्यासागर राव। और ये कब से महाराष्ट्र के राज्यपाल हैं? तो वर्ष 2014 से ये महाराष्ट्र के राज्यपाल हैं। उसके बाद आता है दोस्तों मणिपुर। तो मणिपुर के वर्तमान राज्यपाल का क्या नाम है? तो इनका नाम है नजमा हेपतुल्ला। और ये कब से मणिपुर के राज्यपाल हैं? तो ये 2016 से ही मणिपुर के राज्यपाल हैं। उसके बाद आता है दोस्तों मेघालय। मेघालय के वर्तमान राज्यपाल का क्या नाम है? तो इनका नाम है गंगा प्रसाद। और ये कब से मेघालय के राज्यपाल हैं? तो ये वर्ष 2017 से मेघालय के राज्यपाल हैं। है दोस्तों मिजोरम। तो मिजोरम के जो वर्तमान राज्यपाल हैं इनका नाम क्या है? तो मिजोरम के वर्तमान राज्यपाल का नाम है कुमनम राजशेखरन, ठीक है। और ये कब से हैं? तो ये 19 मई 2018 से जो है वो मिजोरम के राज्यपाल बने हुए हैं। उसके बाद दोस्तों अगला जो है वो है नागालैंड। नागालैंड के दोस्तों वर्तमान राज्यपाल का क्या नाम है? तो इनका नाम है पद्मनाभ आचार्य। और ये कब से नागालैंड के वर्तमान राज्यपाल हैं? तो ये 19 जुलाई 2014 से ही जो है वो नागालैंड के राज्यपाल हैं। उसके बाद आता है दोस्तों ओडिशा। तो ओडिशा के जो वर्तमान राज्यपाल हैं इनका नाम है गणेशी लाल। और ये कब से ओडिशा के राज्यपाल हैं? तो ये वर्ष 2018 से ओडिशा के राज्यपाल हैं। उसके बाद आता है दोस्तों पंजाब। तो पंजाब के वर्तमान राज्यपाल का क्या नाम है? तो इनका नाम है वीपी सिंह बदनौर। और ये कब से पंजाब के राज्यपाल हैं? तो ये वर्ष 2016 से पंजाब के राज्यपाल हैं। उसके बाद आता है दोस्तों राजस्थान। तो राजस्थान के वर्तमान राज्यपाल का क्या नाम है? तो इनका नाम है कल्याण सिंह। कब से हैं? तो वर्ष 2014 से ये जो है वो राजस्थान के राज्यपाल हैं। उसके बाद आता है दोस्तों सिक्किम। तो सिक्किम के वर्तमान राज्यपाल का क्या नाम है? तो इनका नाम है श्रीनिवास पाटिल। कब से हैं? तो वर्ष 2013 से हैं। उसके बाद आता है दोस्तों तमिलनाडु। तो तमिलनाडु के जो वर्तमान राज्यपाल हैं उनका नाम है बनवारी लाल पुरोहित। और ये कब से हैं? तो ये 6 अक्टूबर 2017 से जो है वो तमिलनाडु के राज्यपाल हैं। उसके बाद आता है दोस्तों तमिलनाडु के बाद तेलंगाना। तेलंगाना के वर्तमान राज्यपाल का क्या नाम है? तो दोस्तों इनका नाम है ई एस एल नरसिंहन। और दोस्तों ई एस एल नरसिंहन जो हैं ये आंध्र प्रदेश के राज्यपाल हैं, ठीक है। इनको एडिशनल चार्ज दिया गया है तेलंगाना के राज्यपाल के रूप में। कब से? तो दो जून दो हज़ार चौदह से। और अभी दोस्तों हमने राज्य के राज्यपालों की बात की, अब हम केंद्र शासित प्रदेश की बात करते हैं। तो दोस्तों अंडमान एंड निकोबार के जो एलजी हैं इनका नाम क्या है? तो इनका नाम है देवेंद्र कुमार जोशी। और ये कब से अंडमान एंड निकोबार आइसलैंड के एलजी हैं? तो वर्ष 2017 से हैं। उनके बाद उसके बाद है दोस्तों कि जो चंडीगढ़ है, चंडीगढ़ के एडमिनिस्ट्रेटर कौन है? ये भी दोस्तों चंडीगढ़ भी केंद्र शासित प्रदेश है और इसके दो एडमिनिस्ट्रेटर हैं, इनका नाम है बीपी सिंह बदनौर। और कब से हैं? तो वर्ष 2016 से हैं। उसके बाद है दोस्तों administrator of Dadra and Nagar Haveli, तो इसके कौन है? तो इस ये है प्रफुल्ल कोड़ा पटेल, ठीक है। और इनको एडिशनल चार्ज मिला हुआ है दादर एंड नगर हवेली का, कब से? तो वर्ष 2016 से। उसके बाद आता है दोस्तों administrator of Daman and Diu, तो ये कौन है दोस्तों? ये है प्रफुल्ल कोड़ा पटेल। और कब से हैं? तो दोस्तों वर्ष 2016 से हैं। दोस्तों जो प्रफुल्ल कोड़ा पटेल हैं ये एडमिनिस्ट्रेटर हैं दादर एंड नगर हवेली का, जहां पे इनको एडिशनल चार्ज मिला हुआ है। और ऐसे ये कहाँ के हैं? प्रफुल्ल कोटा पटेल कहाँ के एडमिनिस्ट्रेटर हैं? तो ये दमन एंड दीव के एडमिनिस्ट्रेटर हैं। उसके बाद आता है दोस्तों दिल्ली के एलजी कौन है? तो ये हैं अनिल बैजल। कब से हैं दोस्तों? तो वर्ष 2016 से हैं। उसके बाद आता है दोस्तों एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ लक्षद्वीप। लक्षद्वीप को एडमिनिस्ट्रेटर कौन है? तो ये हैं फरूख खान। और कब से हैं? तो वर्ष 2016 से हैं। उसके बाद आता है दोस्तों पुडुचेरी। पुडुचेरी के एलजी कौन है? तो ये हैं किरण बेदी हैं। कब से हैं? तो वर्ष 2016 से हैं।